Adhyay 21। दंडी स्वामी का कुक्कुटेश्वर मंदिर आगमन, स्थान शुद्धि व भाव शुद्धि की आवश्यकता। मैं गुरुदेव की आज्ञा के अनुसार गुरुचरण के साथ मांचाल गांव की ओर बढ़ा। रास्ते में हम shripad की लीलाएं की चर्चा कर रहे थे। आध्यात्मिक विद्या से संबंधित कई बातों की जानकारी गुरुचरण से मिली। मैंने उससे अपना संदेह व्यक्त किया। आर्य, वशिष्ठ का अंश वाला मेरे संस्थान का पुजारी बनेगा, यही shripad जी ने कहा था ना? वह महाभागा कौन है, कब आएगा? तब गुरुचरण ने बताया, महाशय शंकर भट्ट। उन्हीं ने समझाया तो सही कि कई शताब्दियों के बाद उनके नाम पर उनके जन्म स्थल में महासंस्थान का निर्माण होगा। उस महासंस्थान में अमुक महातपस्वी पुजारी बनेगा, ये उनका संकल्प है। उनके दिव्य संकल्प के बिना महातपस्वी नहीं आ सकते। बहुत समय तक ध्यान, आराधना, पवित्र मंत्रोच्चारण, भक्ति व श्रद्धा के साथ की गई पूजा विधानों से उस जगह का वायुमंडल परिशुद्ध किया जाता है। विश्वांतराल के दस दिशाओं से लगातार भाव तरंग प्रसारित होते रहते हैं। पवित्र स्वभाव वाले पवित्र स्पंदनों को आकर्षित करते हैं, अपवित्र स्वभाव वाले अपवित्र स्पंदनों से प्रभावित होते हैं। जब अमुक प्रदेश में वायुमंडल के भाव तरंग प्रबल शक्ति से भरपूर होते हैं, तब अप्रयत्न रूप से महापुरुषों के मानसिक चैतन्य के संपर्क में आकर कई विचित्र विधानों से उस प्रदेश को उन्हें चुंबक की तरह आकर्षित करते हैं। इसमें हैरान की कुछ बात नहीं। अमुक प्रदेश में दुष्ट भाव तरंग ज्यादा है तो दुष्ट पुरुषों के मानसिक चैतन्य से संपर्क कर गई विचित्र तरंगों से उन्हें वहां आकर्षित करते हैं। इसलिए साधक ऐसी जगहों में रहना है जहां स्थल शुद्धि होती है और खुद भाव शुद्धि वाला होना चाहिए। ऐसे लोगों के संगत में ही रहना चाहिए। उन लोगों से ही धन या अन्न ग्रहण करना है जो द्रव्य शुद्धि रखते हो। जो अपने आप को वेद वेदांगों में महापंडित मानते थे, वे लोग भी shripad के अनुग्रह प्राप्त नहीं कर सके, जबकि निर्मल व पवित्र मन वाले अल्पज्ञ होने के बावजूद भी उनके सान्निध्य में रह सके। मैं औड्र देश में जगन्नाथपुरी महाक्षेत्र व्यापारार्थ गया। वहां मंदिर में जगन्नाथ के बदले में उस मूर्ति में मुझे shripad जी दिखाई दिए। मेरे साथ चार पांच shripad भक्त थे। उनको पहले अपने अपने इष्ट देवता रूप में दर्शन देकर झट से shripad के रूप में बदल गए। इस तरह खामोशी में हमें बोध दिया कि वे ही सर्व देवी देवता स्वरूप हैं। दंडी स्वामी का गर्व भंग। ठीक उसी दिन दंडी स्वामी अपने 108 शिष्यों के साथ वहां पहुंचे। अगर किसी महात्मा को देखे तो उनके पांव छूकर प्रणाम करना हमारी आदत है। जैसे ही हमने उन्हें देखा तो उनके पैर छुए, उनकी बोलती बंद हो गई। हमने प्रार्थना की कि Shripad Vallabh इनकी बोलती वापस लौटा दो। तुरंत उसके पश्चात वे बोल सके। ये जानने के बाद कि हम shripad के भक्त हैं, उन्होंने अपना कुतर्क शुरू किया कि shripad खुद एक शूद्र मांत्रिक है और हम उनके शिष्य भी कुछ कम नहीं। हमने अपनी क्षुद्र विद्या से उनके गुरु की बोलती बंद किया तो उनके गुरु अपनी शक्ति व क्षमता से फिर से स्वस्थ हो गए और फिर वे हमें इस तरह धमकाने लगे कि सबके सामने वह shripad का भेद खोलने वाले हैं। उनके गुरु पीठिकापुर पधार कर shripad के नाम को मिट्टी में मिला देंगे और अपनी विजय पताका वहां गाड़ लेंगे। हम तो सुन्न रह गए। अपने आश्रितों को विपत्कर स्थिति में डालकर जब वे आरती से उनका शरण लेते हैं तब अनोखे ढंग से अपने भक्तों की रक्षा करना shripad का स्वभाव है। उनकी लीला विधानों में ये एक है। समस्या खड़ा करने वाले वे हैं, उसे सुलझाने वाले भी वो ही है। करीब करीब सभी दत्त भक्त ऐसे लीला विषय से परिचित हैं। कुछ दिनों के बाद दंडी स्वामी पीठिकापुर आए थे। संयोग से मैं भी उसी समय वहां आया। बापनार्य, अप्पल राजू शर्मा और shripad से ईर्ष्या से जलने वालों की संख्या पीठिकापुर में कुछ कम नहीं थी। दंडी स्वामी ने कुक्कुटेश्वरालय में स्वयंभुव का तथा सभी देवी देवताओं का दर्शन किया। वे बोले, यहाँ के स्वयंभू दत्त की महिमा अपार है। खुद को दत्त का अवतार कहकर डंका पिटने वाले उस shripad बच्चे का घमंड चूर करके दत्त ने मुझे चुना। आप बेफिक्र होकर रहिए, आज से पीठिकापुर के लिए अच्छे दिन आ गए। फिर उसने अपने संकल्प शक्ति से उदी, सिंदूर आदि सृजन करके वहां के लोगों को दिया। पीठिकापुर के ब्राह्मण वेद मंत्रों के साथ उन्हें लाने मंदिर गए। पूरे नगर में उटपटांग की घोषणा की गई कि shripad जो खुद को दत्तावतार बोलता है, अपनी भूल कबूल करके दंडी स्वामी को दंडवत प्रणाम करना है। बापनार्य स्वयं आकर माफी मांगना है। अप्पल राजू शर्मा खुद स्वामी के सामने हाजिर होकर कालाग्नि शमन दत्त विग्रह जिसे परंपरागत रूप में अर्चना की जा रही है, दंडी स्वामी के हाथों में सौंपकर जो भी सजा वे देते हैं उसे भुगतना होगा। वेंकटप्पा श्रेष्ठी के आध्वर्य में आर्य वैश्य परिषद की बैठक बुलाई गई। उन्होंने निर्णय लिया कि किसी भी हालत में shripad या बापनार्य या अप्पल राजू शर्मा को दंडी स्वामी के सामने सर झुकने की कोई जरूरत नहीं। वे ऐसे अकृत्यों का समर्थन कभी नहीं करेंगे। नरसिंह वर्मा जी की अध्यक्षता में हुई क्षत्रिय महासभा में सभी सदस्य यही नतीजे पर पहुंचे। shripad जी अपने मातामह गृह में औदुम्बर वृक्ष की छाया में आराम कर रहे थे। अद्भुत रोशनी से चमकता हुआ उनका मुंह देखकर दुख से श्रेष्ठी जी की आंखों से आंसू बहने लगे। नरसिंह वर्मा जी श्रेष्ठी व बापनार्य shripad के पास खामोश बैठे थे। अप्पल राजू शर्मा किंकर्त व्यविमूढ़ स्थिति में बैठ गए। श्री कृष्ण सदृश shripad नींद में जागकर बोलते थे कि उन्हें भूख लगती है, दही चावल खाना चाहिए। नानी राजम्बा चांदी की कटोरे में दही चावल लेके आई। shripad ने बहुत चाव से खाया। shripad जी ने अपने नाना को वेद पढ़ने का आग्रह किया।
अप्पल राजू शर्मा ने भी उनका साथ दिया। फिर खुद shripad जी ने भी वर्मा जी और श्रेष्ठी जी उन पवित्र रुच सुन रहे थे। वहां का वातावरण पवित्र ऋष्याश्रम की तरह था। कुक्कटेश्वर मंदिर में स्वयंभू दत्त मुंह पर दही चावल के कौर दिखाई दिए। पुजारी उन्हें पोंछ रहा था, फिर से वे उद्भव हो रहे थे। स्वयंभू दत्त विग्रह में ऐसी लीला कुछ अजीब सा लगा। दंडी स्वामी अपने शिष्य और पीठिकापुर के नूतन शिष्यों के साथ वेद मंत्रों के बीच वहां से निकले। जब भी वे एक कदम आगे रखते थे, उन्हें ऐसा लगा मानो पृथ्वी तान रही हो। देखने वालों को तो ऐसे लग रहा था कि वे अपने पैर हिलाने के बावजूद आगे नहीं बढ़ पा रहे। इस विचित्र विन्यास से कई घड़ी बीत गए। सभी ये देखकर आश्चर्य में पड़ गए। इतने में दंडी स्वामी के ब्रह्म दंड दो टुकड़े हो गए। दंडे स्वामी को ऐसा अनुभव हुआ कि उनकी रीढ़ की हड्डी टूट गई हो। वे डर के मारे जमीन पर उकड़ू बैठ गए। इस संघटना में पीठिकापुर के ब्राह्मणों के दम सूख गए। उन्हें आभास हुआ कि दंडे स्वामी से shripad ही ज्यादा शक्तिवान है और उनसे स्पर्धा बड़ी भारी पड़ेगी, परंतु उस प्रदेश से घर कैसे पहुंचना उनके समझ में नहीं आया। मोह का नाश ही मोक्ष है। पीठिकापुर में अब्बन्ना नामक सपेरा रहता था। वो सांपों को पकड़कर बीन बजाते उन्हें नचाकर अपना गुजारा करता था। वो अपनी बीन बजाता हुए बापनार्य के घर आया था। shripad ने वेद पाठ बंद करके उसे कहा। अबन्ना को पेट भर का खाना खिलाया गया। फिर उससे shripad बोले, सुबन्ना, तुम अपने मटके में पानी भरकर कुक्कटेश्वर मंदिर जाओ और वहां उपस्थित लोगों से मेरी तरफ से ये कहो कि जब दत्त प्रभु का अवतार साकार होकर कर चरणाद्यवयवों से पीठिकापुर में घूम रहे हो तो उन्हें बेवजह निंदा करने वाले कुक्कुटेश्वर मंदिर में मौजूद है। मृत्यु के बाद उन्हें पिशाच जन्म देने के लिए चित्रगुप्त ने निर्धारण किया। मैं चित्रगुप्त से बात करके पाप परिहार की तरकीब बता रहा हूँ। मेरे दर्शन करने जो अपनी सहमति देते हैं उन पर तुम्हारे मटके में से पानी प्रोक्षण करो। भूमाता भी गुस्सा हो गई। तुम वहां जाकर मेरी तरफ से भूमाता को शांत होने के लिए बोलो। दंडी स्वामी की घोषणा पीठिकापुर में जिस अंत्यज सुबैया ने सुनाई उसे अपने साथ ले जाओ। उसे अपने मटके से दही चावल सभी को महाप्रसाद के रूप में बांटने के लिए मेरी तरफ से बोलो। अबन्ना सुबैया दोनों गए और वे सबको बापनार्य का घर लेके आए। उन्हें देखकर shripad की आंखों में खून उतर आया। वे गरज पड़े, रे दंडी स्वामी, तुमको खुद पर कितना घमंड, कितना अहंकार। हे मूर्ख, तुम जो दत्त की आराधना कर रहे हो वही तुम्हारे सामने shripad श्री vallabh के रूप में साकार खड़ा है, तो पहचानने से इनकार क्यों करते हो? तुम्हारे पीछे तुम्हारा शिष्यगण और पीठिकापुर के नए शिष्यगण, एक ही थैले के चट्टे बट्टे। वाह, अंधेर नगरी चौपट राजा, टक्के सेर भाजी टक्के सेर खाजा, तुम मेरा क्या बिगाड़ोगे? पूरी सृष्टि पर नियंत्रण करने वाले एकमात्र शक्ति के सामने तुम क्या हो?
तुम्हारा अस्तित्व क्या है? दैव दूषण से तुम्हें और तुम्हारे आश्रितों को महापाप लगा। चित्रगुप्त ने यही सजा तय की कि आप लोगों को सैकड़ों साल पिशाच बनकर घूमते रहना है, परंतु आप पर तरस खाकर मैंने ये सजा रद्द करवाई। उसके बदले में ये तय किया गया कि, कि आप सबको अंत्यज कुल में और आदिवासियों में जन्म लेकर नरक को याद दिलाने वाली कठिनाइयों से गुजरना होगा। उसे भी मैंने कम करवाया। shripad का स्वरूप महाअग्नि सदृश है। आग से खेलना खतरों को निमंत्रण देना ही है। अपनी माया और मैं दोनों अभिन्न स्वरूप है। ऐसी स्थिति में सोचो कि मोक्ष क्या होता है। मोह लुप्त होना मोक्ष है। यदि कोई जीव सच्चिदानंद स्वरूप का अनुभव चाहता है तो उसकी योग्यता के अनुसार मैं ही वो अनुभव कराता हूँ। यदि दिव्य आनंद पारवश्य में माया से परे सुख व चैन से रहना चाहते हो तो वो भी मैं ही अनुग्रह करता हूँ। मेरी नजर में निर्गुण निराकार सगुण साकार मोक्ष व बंधन में रत्ती भर भी भेद नहीं। प्रत्येक पल अनगिनत नए लोग सृष्टि स्थिति लयों से गुजरते रहते हैं। जीव से अनुभव किए जाने वाली उच्च स्तरीय स्थितियों व आनंद भूमिकाओं को न कोई सीमा है न कोई हद। मृत्यु के बाद जो मेरे पास आने की चाह रखते हैं वे मेरे पास अवश्य आ सकते हैं। वे लोग कौन सी स्थिति में कितने साल रहना है, उन्हें कौन सा लोक में वापस भेजना है आदि मेरा संकल्प है। कपट नाटक सूत्रधारी में मौजूदा आपके सामने मानव रूप में खड़ा हूँ। आकार रही स्थिति में मैं भी मैं बराबर आप पर दृष्टि रखता हूँ। ये साबित करने के लिए ही उस महोन्नत स्थिति से आप तक उतर आया हूँ। महायोगियों की सारी योग शक्तियां लोक हित के लिए ही उपयोग करना चाहिए। लोक का मतलब सिर्फ भूलोक से नहीं, जो तुमसे न्यूनतम स्तर में है उन निस्सहाय प्राणियों की मदद करना तुम्हारा धर्म बनता है। मैं धर्म मार्ग, कर्म मार्ग, भक्ति मार्ग, ज्ञान मार्ग आदि का बोध करने की अवतरित होता हूँ। मैं सर्व सत्यों का मूल सत्य, सर्व धर्मों का मूल धर्म, सर्व कारणों का मूल कारण हूँ। इस सारी सृष्टि में ऐसा कोई वस्तु नहीं जिसमें मेरा संकल्प ना हो। मेरे अस्तित्व के बिना सृष्टि में कोई प्राणी ना हो। मैं हूँ इसलिए तुम हो और सृष्टि भी है। इससे बेहतर तरीके से सत्य कैसा साबित किया जाए? शिष्य के झंझट में पड़ना नहीं। तुम अकेले हिमालय जाकर तप करो। यदि तुम्हें मोक्ष नहीं मिला या तुम्हारा उद्धरण नहीं किया तो यह सृष्टि का या मुझे कुछ हानि नहीं होती। सृष्टि के कार्यकलाप पूर्ववत चलते ही रहते हैं, यही तथ्य है। तुम्हारे पीछे पीछे इन ब्राह्मणों का चले आना ऊंटों की शादी में गधों के संगीत समारोह जैसा है। ऊंटों की सुंदरता गधे सराहते हैं तो गधों की मीठी सुर को ऊंट स्तुति करते हैं, लेकिन यथार्थ तो कुछ और ही है। अरुंधति और वशिष्ठ का संबंध कब से मुझे ये शंका खाई जा रही थी, मैंने तो आखिर व्यक्त कर ही दिया कि आए गुरुचरण, मैंने सुना है कि अरुंधति माँ अंत्यज कुल में पैदा हुई, फिर वशिष्ठ ने उनसे शादी कैसे की?
गुरुचरण ने इस प्रकार विवरण किया कि पूर्व युग में वशिष्ठ ने हजार साल तपस्या की। उस समय अक्षमाला नामक अंत्यज कन्या ने उनकी कई तरह की सेवा की, जिससे प्रसन्न होकर मुनि ने कुछ वरदान देना चाहा। उसने उनकी पत्नी बनने की चाह व्यक्त की। वशिष्ठ ने धर्म की रीति प्रकट करते हुए कहा, मैं ब्राह्मण हूँ, तुम चंडाल जाति की स्त्री हो, हम दोनों के पति पत्नी का रिश्ता योग्य कैसे होगा? अक्षमाला ने कहा कि आप वरदान देने वाले थे, इसलिए मैंने अपनी इच्छा प्रकट की। उसे देना या ना देना आपकी मर्जी, मुझे जाने की अनुज्ञा तो जरूर दीजिएगा। वशिष्ठ दिया हुआ वचन तोड़ना नहीं चाहते, इसलिए उससे पूछा, मैं तुम्हारे शरीर से जो चाहे वह करने के लिए तुम राजी हो क्या? उसने हाँ कहा। झट से महर्षि ने उसके शरीर जलाकर राख करके फिर से जिंदा किया। इस तरह सात बार किया। सातवें जन्म में चंडाल जाति में पैदा होने का जो दोष था वो पूरा मिट गया। वो अत्यंत परिशुद्ध हो गई। तब जाकर वशिष्ठ ने उनसे विवाह किया। अपने पति से किया हुआ कर्म को जरा सा भी रुंदन या विरोध नहीं किया। इससे वो अरुंधति के नाम से प्रसिद्ध हुई। बातचीत के दौरान shripad ने ये बात वर्मा जी को बताई, जो वशिष्ठ गोत्रोद्भव था। ब्राह्मण को शूद्र स्त्री से संतान हुआ तो सातवें जन्म में उसका उपनयन करके ब्राह्मण जाति में सम्मिलित कर सकते हैं। जैसा भी हो, चतुर्वर्ण के लोग अपने अपने गुण कर्म विभाग के अनुसार चलना उत्तम है। ब्राह्मण अपने दुष्कर्मों से क्रमशः पतन होकर शूद्र बन सकता है, जबकि शूद्र अपने अच्छे कर्मों से क्रमशः उन्नति पाकर ब्राह्मण बन सकता है। हाँ, जो दत्त प्रभु पर अचंचल विश्वास रखते हैं वे अपनी योग्यता के हिसाब शीघ्र उन्नत स्थितियों को पहुंच पाते हैं। जिस किसी भी जात में पैदा हुआ हो या किसी भी हालत में हो, अपने भक्त सुख शांतिमय जीवन बिताने जो आयु, आरोग्य, ऐश्वर्य चाहिए वो सब कुछ दत्त प्रभु अनुग्रह करते हैं। जन्म जन्म से संचित कर्म बंधनों को कुल्हाड़ी से विच्छेद कर उन्हें उन्नत स्थिति में ले जाना shripad के बाएं हाथ की लीला है। दत्त भक्तों को स्वामी का अभय। हम दोनों shripad जी की महिमा के बारे में बातचीत करते हुए मांचाल गांव पहुंचे। मांचाल ग्राम देवता अपने पुण्य दर्शन से हमें पुनीत किया, अपने दिव्य हाथों से हमें प्रसाद खिलाया। उस माँ ने कहा, दत्तात्रेय ने जो प्रहलाद को गुरु बोध किया था वही आज भूलोक में shripad श्री vallabh के रूप में विराजमान है। shripad ने स्वयं मुझसे कहा कि आने वाले शताब्दों में प्रहलाद ही गुरु सार्वभौम जैसा अवतरित होंगे और ये प्रदेश मंत्रालय नाम से मशहूर होगा। वे प्रत्येक दिन तुंगभद्रा जल स्वीकार करेंगे, आपको शुभ होगा। इतना कहकर वे पूर्व रूप में बदल गए।
वहां से हम निकल ही रहे थे कि एक मालदासरी कृष्णदास वहां आया था। उसे भी प्रसाद व पुष्पमाला देकर देवी ने उसे कुरोपुर जाने की आग्रह किया। हम तीनों ने वापसी यात्रा शुरू की। सभी दत्त भक्तों का एक ही जात है। दत्त भक्त किसी भी जाति का क्यों न हो, उसके हाथों से प्रभु का प्रसाद अवश्य लेना है। नया साथी के साथ हमें नए जोश आया। बातों बातों में कृष्णदास ने कहा, यज्ञादि कर्मों में दिए जाने वाली दक्षिणा सोलह, एक सौ सोलह और एक हजार एक सौ सोलह आदि संख्या भेद के बारे में पता चले तो shripad जी की संख्या दो हजार चार सौ अट्ठानवे के बारे में हमें बोध होगा। जैसे आत्मा में जगत उद्भव होता है, उसी प्रकार पिता से संतान उत्पन्न होता है। ब्याह के समय दूल्हा अग्निहोत्र से प्रार्थना करते हुए, हे अग्निहोत्र, तुम मुझे इस वधू से दस बच्चे का वरदान दे। ग्यारहवां बच्चा वो खुद होते, अर्थात दस बच्चों तक जन्म देना धर्म सम्मत है। उसके बाद पत्नी मां समान होती है। पिता में दस प्रतिशत पुत्र होता है। दशांश रूप दस संतान पूर्णांक रूप पिता होता है। शिव आत्मरूप होने के नाते परिपूर्ण है, इसलिए दस अंशों का रूप सोलह दशांशों को दस से भाग दे तो पूर्णांक एक अर्थात एक शिव का प्रतीक है और शेष छह है। विष्णु जो माया स्वरूप है वो ही मूल प्रकृति रूप है। प्रकृति पुरुष में आधा हिस्सा है ना, इसलिए दस में आधा पांच से शेष छह को भाग दे तो एक पूर्णांक आता है जो विष्णु का प्रतीक है। शेष एक दशांश बच गया। पुरुष व प्रकृति अर्थात शिव विष्णु की संतान ब्रह्म उनमें दशांश रूप है, इसलिए शेष संख्या एक को एक से भाग दे तो एक पूर्णांक आता है जो ब्रह्म का प्रतीक है और शेष कुछ नहीं रहा। पूर्ण का मतलब है शून्य जो निर्गुण है, अर्थात रुद्र स्वरूप विष्णु स्वरूप। सब कुछ लय हो जाता है तो महाशून्य ही विद्यमान है। महाशून्य में ही सब कुछ लय हो सकता है, मगर विष्णु स्वरूप में अनंत तत्व धर्म होता है। सृष्टि की स्थिति स्वभाव में अनंतत्व अनिवार्य है। shripad षोड़श कला प्रपूर्ण है। वत्स शंकर भट्ट। एक वस्तु को असंख्याक टुकड़ों में विभाजन किया जाए तो प्रत्येक टुकड़ा शून्य ही हो जाता है। ऐसे अनंत शून्यों को जोड़ने से ही एक आकार जो सीमित है उद्भव होता है। इसलिए शिव केशव दोनों अभिन्न है। दशांश अंक का विभाजन में सोलह को दस से भाग दे तो शेष छह दशांशों से पांच दशांशों का कुल विष्णु प्रतीक माना गया। पंचभूतात्मक सृष्टि विष्णु का प्रतीक समझा गया। वीरभद्र ने दक्ष यज्ञ विघ्न किया, उससे विष्णु ने कहा, ईश्वर के भोग के लिए पार्वती, राक्षसों के साथ युद्ध के अवसर पर दुर्गा और क्रोध में कालिका, पुरुष भेष में मेरे रूप में मूल प्रकृति उपस्थित है। shripad को षोड़श कला परिपूर्ण कहने में अर्थ यही है कि सोलह साल की आयु में पीठिकापुर छोड़कर गए। वे ब्रह्म एक दशांश, विष्णु पांच दशांश और महेश्वर दस दशांश तीनों के स्वरूप है, इसलिए वे षोड़श कला प्रपूर्ण है। देवताओं के विविध स्वरूप।
प्रकृति विष्णु स्वरूप होने के कारण पांच दशांश विष्णु का प्रतीक है। पार्वती परमेश्वर के योग में उन दोनों का पुत्र ब्रह्म होने के कारण वे शिव में दशांश रूप होते हैं। शिव चेतना रूप है, इसलिए वे प्रधान है। मिथ्या रूप जगत का प्रतीक विष्णु स्वरूप है, इसलिए वे अप्रधान है। इसलिए ब्रह्म शिव में दशांश रूप है। ऐसे दशांश रूप ब्रह्म का प्रतीक एक है। ऐसे एकांश दो से लेकर नौ तक की अष्टमूर्तियों में व्याप्त हुआ है। इसलिए ब्रह्म को नौ प्रजापति अर्थात एक अधिक आठ, सोलह सौ हजार इन तीनों शब्दों में आखिर दो शब्द मुक्तानुबंध रीति में गणना होकर एक सौ सोलह और एक हजार एक सौ सोलह संख्याएं बन जाती है। इन तीनों संख्याओं को दस से भाग दे तो सृष्टि के विविध वस्तु समुदायों के प्रतीक होते हैं। रुद्र का एक पूर्णांक, विष्णु को ग्यारह दो पूर्णांक और ब्रह्म को एक सौ ग्यारह तीन पूर्णांक आते हैं। सोलह, एक सौ सोलह और एक हजार एक सौ सोलह तीनों को षोडशोधि त्रिदक्षिणा कहते हैं। ऐसा कहा जाता है कि त्रिदक्षिणा दान करने वालों को ब्रह्म ज्ञान संप्राप्त होगा। त्रिदक्षिणा दान से शरीर, धन, मन इन तीनों के दान के समान फल मिलता है। इन संख्याओं से समान द्रव्य दान करने से उतना फल मिलता है जितना जगत दान करने से मिलता है। पिंडांड दान जगत का प्रतीक है। हमारा शरीर सवनत्रयों का स्वरूप है। प्रातः सवन, माध्यान्ह दिन सवन, तृतीय सवन का मतलब गायत्री तिष्टुभ जगती छंद संबंध वर्ण है। अर्थात गायत्री में चौबीस, तिष्टुभ में चौचालीस और जगती में अठचालीस, कुल एक सौ सोलह अक्षर अर्थात वर्ण होने के कारण इस पिंडांड दान अर्थात शरीर दान से ऊपर बताया हुआ द्रव्य दान फल मिलता है। सवितृ काठक चयन फल स्वरूप ही shripad का अवतार। दिव्य रोशनी जो सवितृ मंडल मध्यवर्ती है, वही सभी प्रकार की बुद्धि प्रवृत्ति को उत्प्रेरित करती है। वही गायत्री माँ है। चौबीस उसका प्रतीक है, नौ ब्रह्म स्वरूप और आठ माया स्वरूप है। जब त्रेता युग में भरद्वाज महर्षि ने पीठिकापुर में सवितृ काठक चयन किया, तब दिया हुआ वचन निभाने अभी श्रीपाद श्री vallabh पीठिकापुर में अवतारित हुए। शक्ति व शाक्त स्वरूप अर्धनारीश्वर का रूप लेकर जीवों की बुद्धि प्रवृत्ति को उत्प्रेरित करके धर्म मार्ग में रखने के लिए आया हुआ महाअवतार वे ही है। ये बताने दो चौपाती देव लक्ष्मी बोलकर भिक्षा मांगते थे। उनके वाक लीलाओं व बोधना पद्धतियों के व्याकरण कोई नहीं जानते। चूंकि इस नव व्याकरण का कर्ता वे ही है, इसलिए ये व्याकरण सिर्फ उनको ही मालूम है और वो अब भक्तों को बताते हैं। कृष्णदास से मैंने कई विषय सुना, नई बातें पता चली। पांडित्य जनित अहंकार वाले shripad के अनुग्रह प्राप्त नहीं कर सकते।
कृष्णदास बोलने लगे, shripad जी पी पीलक से लेकर ब्रह्म तक व्याप्त हुए। एक समय की बात थी, वर्मा जी ने अपने खेत में shripad के साथ आराम कर रहे थे। वहां बहुत नागराज थे। shripad जी प्रत्येक नागराज के सर को धड़ से एक विचित्र विधान से अलग कर रहे थे। वो सब एक ढेर से बाजू में डाले थे। वहां इतनी बहुत बड़ी चींटियां आई थी जिन्हें कभी न देखी, जिनके बारे में कभी न सुनी। वर्मा जी सो रहे थे, उनकी नींद भंग ना हो इसलिए shripad ने उन सभी चींटियों को मार दी। इतने में वर्मा जी जाग गए। मरी हुई चींटियों को देखकर उन्हें उन पर दया आई। shripad मुस्कुराते हुए बोले, राजा को अपने सेवकों की रक्षा करनी चाहिए, ये प्रकृति का नियम है। इन विचित्र चींटियों का एक विचित्र राजा है। लो देखो, वो आ रहा है। अनोखी कांति से एक सफेद बड़ी चींटी वहां आई। उससे उन चींटियों की परिक्रमा की। तुरंत वे सब जीवित हो गए। shripad ने विवरण दिया, इन चींटियों के राजा को संजीवनी शक्ति है, उस शक्ति से अपनों की रक्षा की। ऐसी अनोखी बातें इस सृष्टि में बहुत सारी है। नाना जी, यदि तुम चाहो तो ऐसी लीलाएं हर पल दिखा सकता हूँ। तो वर्मा जी की नजर मरे हुए सर्पों पर पड़ी और वे चौकन्ना रह गए। वे समझ गए कि ये भी shripad की हरकत है। तब shripad ने एक सांप के सर को दूसरे सांप के धड़ से जोड़ दिया। वह पुनर्जीवित होकर shripad की परिक्रमा करके चला गया। वे नाग क्यों आए, उनके साथ shripad ने ऐसा व्यवहार क्यों किया, किसको पता। जब shripad से मैंने ये बात छेड़ी तो वे बोले, जब राहु ग्रह बल पर्याप्त नहीं है तब प्राणियों को सभी कामों में अवरोध पैदा होते हैं। वे ऐसा महसूस करते हैं जैसे वे अजगर के बंधन में हो। ऐसे काल सर्पयोग भी कहते हैं। राहु सर्पों का अधिदेवता है। इस तरह के अवरोध उत्पन्न करने वाले सांप ऐसी स्थिति में रहते हैं जिन्हें हम देख नहीं पाते। उन दोषों को इस तरह परिहार करके मेरे भक्तों को सुख संतोष दे रहा हूँ। हम कुरोपुर सकुशल पहुंच गए। मुस्कुराते हुए shripad ने हमें आशीर्वाद दिया। जय हो Shripad Vallabh के। इक्कीसवां अध्याय समाप्त। धन्यवाद।